lockdown नहीं लगा और आपने टाइम सारा वेस्ट कर दिया, ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ना group d की पहले देना है शुरू में, फिर इस धीरे धीरे इसके टाइम है उसमें आपका टाइम भी कम होगा, आधा एक घंटा तो मिनिमम रखो।
मिनट के आसपास नेक्स्ट क्वेश्चन को कम कर।
काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है ओमिक्रॉन को लेकर काफ़ी डिमोटिवेट हो रहे हैं क्योंकि lockdown का जो प्रोसेस है पता नहीं स्टूडेंट को लगेगा lockdown नहीं लगेगा, क्योंकि दिल्ली में भी काफ़ी सारी जगह ऐसी सर्विसेज हैं जो बंद कर दी गई हैं, जैसे है स्विमिंग पूल वगैरह हैं और कॉम्प्लेक्स हैं, कोचिंग सेंटर हैं, तो काफ़ी स्टूडेंट के मन में उसको लेकर डर बैठा हुआ है। तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे कुछ। और Reasoning में स्टूडेंट को एक क्वेरी आ रही है कि Reasoning को कैसे अपने जो मार्क्स हैं थर्टी नंबर की जो Reasoning है group d में, उसमें अगर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव आ रहे हैं तो उसको कैसे तीन चार नंबर तक और इंक्रीज कर सकते हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं उन लोगों को बता देता हूँ कि आप लोग एक चीज़ याद रखना कि lockdown लगे या ना लगे, आपको पढ़ाई करनी है। आप एक चीज़ सोच के चलो कि अभी देखो lockdown लगा तो है नहीं, एक परसेंट मान के चलो कि अगर lockdown नहीं लगा और आपने यही सोच सोच के दिन गुजार दिए कि कब लगेगा lockdown, लग जाएगा लग जाएगा, आप इस चीज़ का वेट मत करो, lockdown लगेगा, ठीक है। लगेगा या नहीं लगेगा वो बात की बातें हैं। आप ये सोच के चलो कि नहीं लगेगा, बाई चांस अगर lockdown नहीं लगा और आपने टाइम सारा वेस्ट कर दिया, ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ना group d की, ये निकल जाएगी। आप तैयारी अपनी पूरी कर लो, एटलीस्ट जो है तैयारी इसको पंद्रह जनवरी तक सारी तैयारी कंप्लीट कर लो। पंद्रह जनवरी के बाद जो आपका लास्ट का एक महीना आएगा उसमें सिर्फ और सिर्फ आप रिवीजन कर लेना। इतने तैयार हो जाओ कि जैसे ही आपका जो भी exam होगा तो आप जो है उसमें क्वालिफाई कर लोगे, उस चीज़ की तैयारी कर लो, ठीक है। वहाँ किसी चीज़ को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कोई ये सोच के टाइम ना गुजारे कि नहीं अभी तो नहीं लगा, ये होगा वो होगा, किसी चीज़ का वेट मत करो आप, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना सबसे ज़्यादा, तो डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। एक वीडियो अपलोड करूँगा कल को, ठीक है, उस वीडियो में आपको कुछ चीज़ें दिखाऊंगा जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, क्यों ये ज़रूरी है group d का exam आप लोगों के लिए, क्यों कितना ज़रूरी है और इसमें क्या आपके लिए चांसेस बन सकते हैं, वो मैं आपके लिए कल वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक। Reasoning की बात करते हैं कि Reasoning को किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, मगर उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन और है कि जो group d की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ है <coughs> टेस्टबुक की तरफ से। टेस्टबुक का जो पास खरीदते हैं तो इस बार क्या है, टेस्टबुक का ये ऑफर चल रहा है, सिर्फ इकतीस दिसंबर तक का ऑफर है ये, इकतीस दिसंबर तक का, ठीक है। इसमें क्या है कि जो group d की कोचिंग है, group d की कोचिंग फ्री मिल रही है, ठीक है। अगर पास कोई भी स्टूडेंट खरीदता है इकतीस दिसंबर से पहले पहले, कोई भी स्टूडेंट इकतीस चौबीस से लेकर इकतीस दिसंबर तक, इससे पहले अगर कोई पास खरीदता है, ये लाइफ टाइम पास है, ठीक है। छः सौ निन्यानवे रुपये का पास था ये। अगर कोई Great IQ का Coupon Code अप्लाई करता है तो दो सौ निन्यानवे रुपये, दो सौ नौ रुपये जो है आपके ऑफ हो जाएंगे छः सौ निन्यानवे में से। ये चार सौ नब्बे रुपये का है, लाइफ टाइम का ऑफर चल रहा है, लाइफ टाइम का तीन साल तक वैलिड होगा। इकतीस हज़ार से ज़्यादा mock test है, प्लस group d की जो कोचिंग है ये पूरी फ्री होगी इसके साथ, ठीक है। मतलब सारी जो चीज़ें हैं वो कवर हो जाएंगी इस कोचिंग में आपकी। अगर इस किसी को नहीं खरीदना ये पूरा लाइफ टाइम का, तो एक और ऑफर चल रहा है ग्रुप यहाँ पर जो है टेस्टबुक में ये वाला पास खरीद सकते हो। ये वन ईयर का पास है आपका, थ्री नाइन्टी नाइन का ये पास था। इसमें से जो है अगर आप Great IQ का Coupon Code अप्लाई करते हो तो एक सौ उन्नीस रुपये की जो है छूट मिलती है, ठीक। और इसके साथ साथ जो है यहाँ पे जो एक्स्ट्रा छः मंथ और मिलते हैं, जो आपका एक ईयर का पास था वो जो है अठारह महीने का पास मिलेगा सिर्फ इकतीस तारीख तक ही, मतलब लेना तो है ही, तो फिर इसको ऑफर का यूज़ करते हैं और Great IQ Coupon Code अप्लाई करो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको प्रैक्टिस को बहुत आगे तक ले जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब बात करते हैं Reasoning की। देखो कुछ चीज़ें आप लोग याद रखना, जो Reasoning है वो आपकी थर्टी मार्क्स की आएगी, थर्टी मार्क्स की। नॉर्मली एवरेज जो स्टूडेंट हैं, जो एवरेज जो स्टूडेंट हैं, उनका जो स्कोर होता है वो ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी फोर तक रहता है, ठीक है? Twenty five, twenty six, twenty five तक मान लेते हैं, ट्वेंटी फाइव तक स्कोर रहता है, ठीक? तो ये वाला आपका ऐसा सेक्शन है, अगर आपके ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री आ रहे हैं तो उसको कैसे आप सत्ताईस, अट्ठाईस तक पहुंचा सकते हो, उसके लिए मैं एक छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगा। दो स्टूडेंट की कैटेगरी, एक वो स्टूडेंट है जिनकी Reasoning कंप्लीट हो चुकी है, उनको कोई भी चैप्टर करने की जरूरत नहीं है, वो तीस के तीस क्वेश्चन एक साथ अटैम्प्ट करते हैं, प्रैक्टिस सेट करते हैं। और एक वो स्टूडेंट है जिनकी अभी तक Reasoning खत्म नहीं हुई, उनके कुछ चैप्टर ऐसे हैं जैसे आपका जो सिलोगिज्म वगैरह होता है, जो स्टेटमेंट कंक्लूजन होता है, सीरीज होता है, वो उनको प्रॉब्लम होती है वहाँ करने में। तो जिनका नहीं हुआ उनके लिए पहले मैं आपको बता दूं, आप लोग पंद्रह जनवरी तक का जो है सब कुछ कंप्लीट कर लो, पंद्रह जनवरी तक। उसके बाद पूरा का पूरा फोकस जो है Reasoning में करोगे, ठीक, क्योंकि Reasoning में आपको थर्टी में से मैक्सिमम मार्क्स गेन करने हैं। यहाँ पे तीन तीन चार नंबर जो है सिलेक्शन में बहुत आपको आगे रह जाएंगे। ये तीन चार नंबर जो है Reasoning को, इसको बिल्कुल भी अवॉइड मत करना। अगर आपके बाईस तेईस चौबीस नंबर आते हैं तो उसको सत्ताईस अट्ठाईस तक पहुँचाने कैसे भी करके। अगर इतने Reasoning को पहुँचा लिए, एक आसान सेक्शन है, अगर आप फोकस करोगे तो group d में उसमें मार्क्स गेन कर सकते हो, ठीक है। अब तरीका क्या रखना है आपको, एक तरीका फॉलो करना है। जिन स्टूडेंट की Reasoning कंप्लीट हो चुकी है उनको सिर्फ एक ही तरीका फॉलो करना है, उनको डेली के डेली जो तीस क्वेश्चन है, जो तीस क्वेश्चन होते हैं उसके प्रैक्टिस सेट लगाने हैं। स्पीड टेस्ट जो आपके टेस्ट बुक में दे रखे हैं, स्पीड टेस्ट उनको लगाना है, या फिर टेस्ट बुक के जो पूरे पूरे टेस्ट है उनको लगाना है, चाहे प्रीवियस से लगाना है। मगर आपको तीस जो क्वेश्चन है ये मिक्स करने हैं, मिक्स, ठीक है। जिनकी Reasoning हो चुकी है, जिनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, उनको आप दोबारा से जो है पूरा पूरा इंडिविजुअल चैप्टर नहीं करना, उनको सिर्फ मिक्स क्वेश्चन ही करने हैं, ठीक। अगर आपकी Reasoning थोड़ी सी कमजोर है तो इन तीस की जगह आप जो है साठ या फिर पचास क्वेश्चन कर सकते हो पर डे, अदरवाइज तीस क्वेश्चन में भी आपका काम हो जाएगा। अब आपको strategy क्या फॉलो करनी है, तीस के तीस अटैम्प्ट करने हैं, छोड़ना कोई सा भी नहीं है, टाइमिंग के साथ करने हैं। टाइमिंग आपको जो है इसमें टाइम वही आपको पच्चीस मिनट के अप्रॉक्सीमेटली जो है पच्चीस मिनट के आसपास पहले देना है शुरू में, फिर इस धीरे धीरे इसके टाइम को कम करना है और इसको बीस मिनट तक लेकर आना है टाइम, ठीक। उसके बाद जो अगला स्टेप है आपका, अगला स्टेप क्या होना चाहिए, अगर मान लो तीस क्वेश्चन में से सारे अटेम्प्ट करने, मान लेते हैं आपके चौबीस क्वेश्चन सही चले गए, चौबीस एक एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके छः क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, ठीक है, छः क्वेश्चन जो है आपके रॉन्ग हो जाते हैं। तब आपको क्या करना है, आपको जो है नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, ये जो छः क्वेश्चन थे, इन हर क्वेश्चन के छः क्वेश्चन के हर जो भी आपके गलत गए हैं, इस हर क्वेश्चन का आपको जो है इन क्वेश्चन के हर एक क्वेश्चन के पाँच पाँच क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। इन क्वेश्चन के आपको पाँच पाँच क्वेश्चन और करने हैं जो आपके गलत गए हैं, ठीक है। जो आपके छः क्वेश्चन गलत गए इनके हर क्वेश्चन के आपको पाँच पाँच क्वेश्चन करने हैं, मतलब छः क्वेश्चन के आप देखोगे इनके पाँच पाँच यानी तीस क्वेश्चन ये करोगे और तीस क्वेश्चन वो करोगे। अगर आप ये वाली strategy फॉलो करते हो उसमें होगा क्या कि आपके वाले जो मिक्स क्वेश्चन है उसमें आपका टाइम भी कम होगा, आपको आदत पड़ेगी पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की। दूसरी चीज़, यहाँ पे जो आप मिस्टेक कर रहे हो, मान लो आपका सीरीज में, सिलोगिज्म में या फिर जो ट्राइंगल्स वगैरह होते हैं गिनने, काउंटिंग में, काउंटिंग फिगर में, उसमें कुछ गलती है, तो जब आप डेली डेली इनको करोगे, डेली करना है, मगर डेली एक घंटा निकाल लो आप, ठीक है, आधा एक घंटा तो मिनिमम रखो Reasoning के लिए। ऐसा मत करो Reasoning को अवॉइड करो, ये मत सोचो कि आपको आती है तो उसको छोड़ दो। हाँ अच्छी बात है अगर आपको आती है, मगर फिर भी एक घंटा उसको दो, आधे घंटे एक मिक्स क्वेश्चन का सेट लगाओ और आधे घंटे जो है इनकी प्रैक्टिस करो। अगर यही strategy को आप फॉलो करते हो तो धीरे धीरे फेब तक जो फरवरी तक आएगा तो आपका डेफिनेटली जो स्कोर है वो धीरे धीरे इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा।
अगर किसी स्टूडेंट को इसमें भी कोई दिक्कत आती है, किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट कर सकता है, ठीक है। और मैं पूरी कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आपके पेपर से पहले फिजिक्स और बायोलॉजी की भी जो पूरी वीडियोज़ हैं वो कंप्लीट कर दूंगा, उसकी परेशानी मत लो। मगर फिर लास्ट में एक चीज़ बताऊँगा आप लोगों को, याद रखना आप लोग कि डीमोटिवेट मत हो lockdown से रिलेटेड लेकर। अगर lockdown नहीं लगता तो फिर याद रखना पेपर होगा और पेपर होगा और तैयारी नहीं हुई तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक। इसके लिए मैं आपके लिए कल एक वीडियो अपलोड करूंगा और उस वीडियो में आपको एक्चुअल में कुछ चीज़ें दिखाऊंगा कि हाँ ये क्यों ही सुनहरा मौका क्यों है, इसको बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते, तैयारी करनी ही पड़ेगी कैसे भी करके, ठीक है। सभी लोग अपना ख्याल रखेंगे। I hope video आपको अच्छी लगी, किसी कोई दिक्कत है कमेंट कर सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, take care.